हलो विटा आज हम आपके लिए एक नया वीडियो लेकर करके आए हैं इस वीडियो को देखें वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें गंटी वाला आइकन दबाएं वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें बहुत सारी अगर आपको कोई क्वेरी आती है कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो कमेंट में शेयर करें आपकी कोई डिमांड है कोई हल्प चाहिए हमसे तो कमेंट में शेयर करें डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक है वो चैनल के लिंक में जाकर के उस को जॉइन करिए उसमें हमारा इमेल एडरे से बहुत सारी चीज़े डिस्क्रिप्शन में दी हुई है वहां से आप जा करके हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं हमारे पास अपना एक Android एप्लिकेशन है आप एप्लिकेशन डाउनलोड करें बहुत सारे कोर्सेस हैं बहुत सारे प्री कोर्सेस उसमें उन कोर्सेस को देखिए और उनका अनंद उठाइए ठीक है वीडियो देखिए अगले वीडियो में मिलते है तब तक के लिए नमस्कार है है डालेंगे बेट चलो बक मिनिस्टर हुलरीन है डालेंगे उसके अंदर लिखेंगे पी ब्लॉक पढ़ रहे हैं अपन पी ब्लॉक में कारवन के लोट्रॉप पढ़ रहे हैं जो लोग पिछली क्लास में नहीं आये थे लास्ट चेप्टर ही है समझलो ये एक हाइड्रोजन बचा है वो मैं आज रात के पढ़ा दूँ हो बक मिनिस्टर फुलरीन में लिखो वेन एलेक्टरिक आर्क इस ट्रॉक स्ट्रॉक बिट्वीन टू ग्रेफाइट एलेक्ट्रोड्स बिट्वीन टू ग्रेफाइट एलेक्ट्रोड्स in an inert atmosphere in an inert atmosphere two graphite electrodes in an inert atmosphere in an inert atmosphere a suit S-double-O-T suit suit is produced suit समस्ते हो क्या होता है suit समस्ते है suit क्या होता suit यान होता है kalik ठीक है kalik में kalik kalik तेरे मुँपे kalik पोद दूँगा kalakala वो क्या कोई क्यूद बोर रहा था बेटा आप कैसे इनर्ट एक्मोस्फियर के बाद क्या होता है इनर्ट एक्मोस्फियर suit is produced which contains carbon black a suit is produced which contains carbon black and C60 C60 cluster molecules यह बना है C60 cluster molecule अगली लाइन में रिखना इस इस C60 इस C60 cluster molecules these C60 cluster molecules are called buckyball buckyball due to B-U-C-K-Y buckyball ऐसा मेरा मानना है buckyball due to their due to their soccer ball like structure soccer ball like structure in which five-membered and six-membered rings in which five-membered and six-membered rings are alternate to each other are alternate to each other पाच और शे membered ring पाई जाती है एक दूसरे के alternate ठीक है बस यह बहुत है इतना buckyball के बारे में ठीक है इससे ज़्यादा कुछ पढ़ने के जरूत नहीं buck minister बोलते हैं चोकि buck minister नाम के scientist ने दूणडा था इस वज़े से buckyball बोलते हैं बता दिया कैसा होता है ball के जैसा होता है अगला लिखेंगे भाईया allotrops of tin allotrops of tin tin के दो allotrop होते है एक होता है white tin और एक होता है grey tin white tin और grey tin white tin होता है crystalline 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 ज़्यादा होगे crystalline crystalline और grey tin होता है amorphous amorphous ठीक है अभी वो यह जो है रहा amorphous होता और यह powdered form में होता है कैसा होता है powdered powdered form में होता है ठीक है white tin से grey tin low temperature पे ले जाते है तो white tin से grey tin बन जाता है ठीक है और एस टाइप पर कहानी low temperature पे ले गए तो white tin किस मकान बट हो जाता है grey tin अब क्या हुआ कि पहले जवाले में button button जो है यह शर्टों के button यह तो अभी plastic के बनते हैं लेकिन plastic की खोच तो अभी कुछ साल पहले हुई ही न मतलब कितना साल हुआ होगा 50-600 साल नहीं हुआ प्लास्टिक की खोच को exact date मुझे नहीं पता 50-60 साल में ही प्लास्टिक में हागार मचा दिया दिनिया में तो पहले जो है प्लास्टिक के button नहीं होते था लेकिन इंसान कपड़ा तो कई हजारों सालों से पहन रहा है है था पुरानी पिक्चरे भी देखो आप तो उसमें भी कपड़ा पहन के भूए है मतलब कपड़ा इंसान हजारों सालों से पहन रहा है तो button की आवश्चता बहुत सालों से है तो पहले जो button मनाये जाते थे तीन के काई के button मना दिये तीन के तीन का button पहनाया ये लगाया कोट ओट में और उसमे अपने हां के एक country थी उस country ने अपने सैनिकों को पहनाया कपड़े button लगाया साक्षा मिनिस्टर सहाब उने सबने button लगाया टीका वीका किया बोले जाओ लड़ने जाओ करके सैनिक थे काम ही होई थे वो सब चलेगा लड़ने बिल्कुल चोड़े होके लड़क आएंगे करके अब वो जहां लड़ने चलेगा है न वहाँ पड़ी थंड गजब की थंड है और गजब की थंड में क्या हुआ white team के बनाए थे क्या button थंड में काय में convert हो गए great team में अब एक दिन ऐसे उन्होंने अब यार ऐसे button लगाएगा आज में तो लगा के देखना ऐसे button लगाते समय दबाना पड़ता है button इस अलग पतन ही कहा है उसी के ओपर मेरा माइक लगा है जब से सोची छेट क्यों नहीं मिल रहा है डालने को तो ऐसे इसको ऐसे दबाना पड़ता है डालने के लिए तो जैसे उन्होंने दबाया तो क्या हुआ हो तो powdered form में था ग्रेटीन था डबाया तो button क्या हुआ चूर चूर हो गया तो सारे button चूर चूर हो गया अब button है नहीं ठंडी बहुत है बंदूग समाले की इज़त समाले वाली बात हो गई है अब जो सैनिक लोग है बिचारे वाइसे करकर के छुपा छुपा गोली मार रहे हैं उदार से वो बंदूग नी चला रहे है वो पंखा चला दे रहे है तो यह बोरे आप पंखा बनका टंडी लग रही तो मामला जो है वो दूसरे टाइप की लड़ाहिम पहुंच गया है अभी तो अपन हसर है इस प्रोश दीन के बने बटन तो इसे आध रखें ना वाइट इन क्रिस्टलाइन होता लो टैंपूरेचर पर जाने पर क्या बन जाता है ग्रेटिन उस प्रोसेस को बोलेट कि वो क लेक एक विवारी होती है श्मेम लोग मरते महां से कुछ प्रेंडना लेकर नाorg नेक्स टेडिंग डालेंगे बिटे येलो ट्रॉप्स खतम हो गया नेक्स टेडिंग डालेंगे compounds of नहीं heading डालो सीधा compounds compound में नहीं चीधा heading डालो silicons एक होता है SI इसको बोलते हैं silicon क्या बोलते हैं silicon और silicon का एक compound है which is called silicon तो silicon क्या आगे लिखना they are organo silicon यहां लिखना यह heading डालना है SI element है और उस element का compound है silicon लिखना they are organo silicon polymers they are organo silicon polymers एक दिन मैंने class में पूछ लिया organo क्या है एक लड़की बोलती ही सर पीजा के उपर डालते हैं वो है वो और ही गैनो है है ना यह organo है organo याने organic organic बोले तो क्या carbon तो यह carbon और silicon के polymer है organo silicon polymers कैसे बनते हैं silicon तो मेरे पास इनका जो basic unit होता है देखते जाना है इनका जो basic unit होता है यह होता है R2SiCl2 क्या होता है R2SiCl2 इसका कराते है hydrolysis hydrolysis समझते हूँ पानी प्रेजेंस में तोड़ देना पानी कैसे तूटेगा H plus OH minus अब इसको थोड़ा सा फैला लेता हूँ मैं यहाँ R2Si इधर एक Cl इधर एक Cl कैसे तूट जाएगा यह वाले Cl पे partial negative partial negative silicon पे partial positive यहाँ से तूट जाएगा यह ऐसे करके यह दोनो Cl minus अलग हो जाएगे Cl minus की जगा क्या लग जाएगा OH minus तो यहाँ का hydrolysis हो गया तो बन गया R2Si OH hold twice plus 2Cl और 2H 2HCl यह अपने काम का है ठीक है कई बार basic unit इसको भी बोल देते है और कई बार इसको भी बोल देते है this is monomer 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 समझते हो एक होता है polymer जिसमें बहुत सारे unit होते है उसका जो एक unit होता है that is called monomer monomer का मतलब यह नहीं अकेला मर monomer मतलब अकेला unit ठीक है अब आज़ा इसमें क्या होता है देख लेते हैं फिर बाद में वापस ला दूँँ R2Si OH के OH hold twice के खूप सारे mol ले लिए और इसको polymerize करा दिया polymerize कैसे polymerize होगा देखना बीच में SI है R, R, OH, OH यह पहला unit हो गया SI, R, R, OH, OH दूसरा unit हो गया SI है R, R, OH, OH तीसरा unit हो गया समझ दो ऐसे आप 1000 unit लगा सकते हूं मेरे पर जागा नहीं करके मैंने थोड़ा समय ऐसे भी कर सकता था अभी क्या करोगे आप इसमें से यह पानी निकाल दिया H2 यह पानी निकाल दिया H2 इधर OH है इधर वाले से H ले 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 न और भी होंगे कई इधर OH है इधर वाले से फिर आगे और H ले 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 न ऐसे बढ़ता जाएगा मामला इस क्या बन जाएगा OH SI R R फिर O H2 निकल गया SI R R फिर O फिर SI R R OH फिर आगे बढ़ जाएगा This is called Polymer समझ मैं इसको बोलते है Linear Silicon क्या बोलते है Linear Silicon Linear Silicon क्यों बोलते है एक Line में बढ़ रहा है That's why it is called क्या Linear Silicon समझ मैं आए यहां तक का मामला ऐसे यह बढ़ता ही जाएगा इसको रोकने वाला unit भी लगाएंगे अपन पहले आप इतना नोट करो फिर मैं आपको बताऊँगा यहां से Organo Silicon Polymers हो गया लिखना सबका आप देखो ऐसे में क्या होगा कि यह कहानी जो है यह खतम होगी क्या यह नहीं खतम होगी उसे तो समझ रोगा जोड़ते जाओ जोड़ते जाएगा जोड़ते जाओ नहीं पता नहीं ठीक है सब्सक्राइब अगर मैंने यह लगा दिया तो यहां से ह्डार निकल गया है अब जो नीचे बनेगा कैसा हो जाएगा और एसाई आर आर फिर यहां क्या लग जाएगा ओ फिर इदर एसाई आर ओ एन्डश डश पूरा बन जाएगा लेकिन अब यहां problem क्या है यहां पर आप ओछ बचाएगा नहीं तो मैं इसके आगे और कुछ जोड सकता हूं क्या नहीं तो तो this one is this is the chain terminating unit क्या बोलते हैं चेंग तर्मिनेटिंग तो आप ऐसा करें यहाँ टी लगाना चाहे ना तो आपने इतना बनाया ना उसके नीचे से करके लिखना है चेन तर्मिनेटिंग यूनिट पेपर में सीधा पूसता है चेन तर्मिनेटिंग यूनिट क्या होता है और अब क्यों चर्थ तर्मिनेट हो जाएगी चेंग इसके आगे कुछ जूड़ नहीं सकता अब ऐसे इस तरब भी धक्कल लगा देना चेंग टर्मिनेट हो जाएगे हो गया अब आगे बढ़ेंगे भईया हेडिंग डालेंगे कहा बना हूँ मैं मेरे कोई हटाना है फोड़ उपर कर रहा हूँ नहीं है हेडिंग डालेंगे बिटा इनका जो बेसिक यूनिट होता है यह था र-एस-ई-ओ-एच होल्थराइस क्या है र-एस-ओ-एच अब आप देखू भई यह कित्ता मासते चल रहा कारेकर सबसे पहला जो लीनियर सिलिकॉन था यह लीनियर सिलिकॉन इसका बेसिक यूनिट क्या था र-एस-ओ-एच होल्थराइस चेंड टर्मिनेटिंग यूनिट क्या था र-एस-ओ-एच होल्थराइस तीन आर थी और क्रॉस-लिंग्ड पॉलिमर का क्या है एक र-एस-ओ-एच होल्थराइस ठीक है अब इसमें क्या होगा देखते हैं आजो उपर का लिख लिए क्या सब कोई बचा है उपर का लिखना है तो अब आजाओ क्रॉस लिंग्ड पॉलीमर में क्या होता है क्रॉस लिंग्ड सिलिकॉन में R, SI, 3 OH है ये 3 OH लगा दिया फिर इधर एक ठोक और लगा दिया इधर OH, इधर OH, इधर OH, इधर R फिर एक और इधर लगा दिया SI, OH, OH, OH इधर लगा दिया फिर वैसे एक इधर लगा दिया OH, 3, 3 OH और R समझ में आरी बत? अब इसमें क्या करूँ अब? क्या करता है, पानी निकाल दो, यहां से पहला निकाल दो, H2O, यहां से दूसरा निकाल दो, H2O, दिख रहा है, और यहां से तीसरा निकाल दो, और यहां से चौथा निकाल दो, सब निकाल दिया, क्या बन गया बोलो, आज़ो भहिया, बताना शुरू करो, उधर से देखो क् R, S, I, O, H, O, फिर नीचे, S, I, R, O, H, फिर इधर क्या, O, इधर ये वाला, O, फिर आगे क्या, S, I, R, नीचे, O, H, दिख रहा है, फिर उपर क्या, ये वाला, O, और फिर O से उपर क्या, S, I, फिर इधर, R, इधर, O, H, और ये दोनों के बीच में, O, समझारी, तो एक Cross Linking होते जारी है, Cross Linking मतलब दो चेन के बीच में अपस में भी Link है, Cross Link बोलते हैं उसको, तो यहाँ पर यह क्या बन गया आपका, यह बन गया Cross Linked, क्या, Silicon, तो अब देखो, स्कूल में तो इस ट्रक्चर बनाने दे भ एक्जाम में, वो यह पूचता है, Linear Silicon का Monomer कौन है, कई बार पूच चुका है, जही में, कई बार पूच चुका है नहीं तो में, Linear Silicon का Unit कौन है, तो Linear Silicon कौन होगा बोलो, R2SiOH, Hold Twice, Chain Terminating Unit कौन है, सेकोड़ बार पूच चुका है, R3SiOH, Cross Linked Polymer का Monomer Unit कौन है, RSiOH, तो बस यह बनाना है, इतना चित्र बना लो, फिर इसके यूज है, जो स्कूल में, बहुत पूचता है, वो मैं लिखा हूँगा, तो भईया, यह हो गया, अब इसके Monomer Unit लिख लेना, बलकि मैं तो कहता हूँ, एक बार साइड में लिखी लेते हैं, पर लो, Silicon, या ऐसा लिख लेते हैं लिनियर सिलिकॉन, लिनियर सिलिकॉन यहां लिख लेना, Monomer, Monomer हो गया है, तो, Monomer Unit, इसका होता है, R2, Si, Oh, Hold Twice, Cross-Linked Silicon, इसका लिखेंगे, R, Si, Oh, Hold Twice, और Chain Terminating Unit, लिखेंगे बैटा, R3, Si, Oh, ठीक है, इस टाइप से, नेक्स्ट लिखेंगे बैए, यूजेज ऑफ सिलिकॉन, बड़ा इंपोर्टेंट है, यूजेज ऑफ सिलिकॉन, देखना ये वाला सिलिकॉन, देखना ज़रा है, ये वाला, ये चेन टर्मिनेटिंग लगाने के बाद जो बनाया था, डैश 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 कर दिया है, तो ये देखो, ये वाला यूनिट देखो, ये वाला बनाये थे अपन, बाकी का इसी का कंटिनुएशन है, बोलो तो मैं आगे का थोड़ा से बना देता हूँ, आप लोगों के रहे, यहाँ पर क्या होगा, आगे, SI, R, R, O, SI, R, R, O, फिर इदर कोने में भी एक में ढखकन लगाऊंगा, बात चल रही थी, दूसरी तरब भी लग जाएगा ढखकन एकटो, तो इदर आगे है, SI, R, R, बनाने के जरुआतनी केवल देखो, ये है सिलिकॉन, लीनियर सिलिकॉन, एक ढखकन इदर भी लगा दि अब आप देखो जरा इदर बाहर से, तो बाहर इसमें ये R क्या है? ये सब R है, एलकाइल गुरूप, हाइड्रो कार्बन उपर लिकाया, ओर गैनो सिलिकन पॉलिमर, ओर गैनो याने कार्बन, तो ये कार्बन है, ये सब कार्बन, ये सब R गुरूप नजर आ रहे हैं, ये C3H7, तो इसमें कोई चार्ज नहीं कार्वन है, नॉन कोलर, और R ग्रूप्स जो है न, यह सारे के सारे, यह पानी से डरते हैं, हाइड्रो, थोड़ा बहुत सोप पढ़ाएगा, बच्पन में सोप, जिसमें वो एक पढ़ा होगा, ऐसा लॉंग चेन होता है, है न, खैर गोल भी मारो, जो हाइड्रो, जो कार्बन वाला पार्ट होता है, वो कार्बन वाला पार्ट हाइड्रोफोबिक होता है, पानी से डरता है, ठीक है, तो यह जो R वाला पार्ट है, इस R वाला पार्ट इस हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक, ठीक, अब मैंने कहा कि एक बाल पानी अंदर जाएगा क्या नहीं जाएगा बाहर बाहर से पानी यहां यहां बाहर बाहर से निकल जाएगा इसके अंदर अगर मैं बैठ जाओं वैसे तो नहीं बैठ सकते मगर इसके अंदर कोई चीजा इससे अपने आपको लपेट लो तो पानी मेरे अंदर आपाएगा क्य लपेट लिया मतलब कपड़ा बना लिया और पानी नहीं आ रहा मतलब कैसा कपड़ा बना लिया waterproof तो इसका उपयोग काए में आएगा waterproof clothing बना लिखेंगे भाईया uses of silicone number one water repellent water repellent therefore used to prepare therefore used to prepare waterproof clothing therefore used to prepare waterproof clothing है नहीं वो देखा है क्या scuba diver तब इसकावरी में टीवी में देखा होगा होगो गोता होता लगाते हैं अंग्रेज लोग तो एक वो रबर का कपड़ा भी पहनते काले रंग का रबर का अजीब सा कपड़ा ऐसे उपर उपर से की की है किसी ने scuba diving सर हम तो गयते jeans पहन के गयती सर एक तो कपड़ा होता है जो अजीब सा होता है rubber जैसा याद आ रहा होगा imagine करूं तो वो कपड़ा पहन के वो लोग बालीन चलांग लगाते है रेंकोर पहन के थोड़ी लगाते हैं रेंकोर भी waterproof होता लेकिन वो काम नहीं आता है क्या पहनते waterproof therefore it is also fireproof अजांग करके लिखनेa used in fireproof clothing अजरी यूजब नचार्ट अचार्फर पेंके आ जरा सा गर्मी में पोरा जल गया पानी डालना छोड़ो इजद्द चानी पट रही हूँ गला तो जाएगा अगला ली कहेंगे भाईया Due to unavailability Due to unavailability Of free electrons Due to unavailability of free electrons Silicon's are insulators Silicon's are Insulator Due to unavailability of free electrons Silicon's are insulator एक Hevels का वायर आता है TV में बहुत आएड चलता है Wires that do not catch fire उनका tagline है Wires that do not catch fire वो वाले वायर बना रहे हो लो कुछ नहीं कर रहे हैं जनता को बेवकुब बना रहे हैं वायर वही है जो घरो में आग लगती है गरों में आग लगने का मुख्य कारण आप कहीं पढ़ोगे न उसके उपर लगा रहता है रबर सस्ते वाले वायर के उपर रबर लगा होता है वो रबर क्या होता है जलने लगता है और उसके जलने एक वज़े से क्या हो जाती है आग लग जाती है हैवेल्स वाला जो वायर लेका है कुछ नहीं कर रहा है पर्मल वायर के उपर वो सिलिकॉन का कोटिंग कर रहा है अब सिलिकॉन के कोटिंग करने इस क्या फायदा होगा एक तो पहली बात बढ़िया इंसुलेटर है तो छूओगे तो करेंट नहीं लगेगा दूसरा इसके उपर वाला पॉइंट पढ़ा ये कैसा है फायर प्रूफ फायर प्रूफ है मतलब इसमें आग भी नहीं लगेगी तो जो घर की प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम भी दूर होगे समझ में आई बात तो ब्रैकेट में लिखे है ना वायर्स देट डू नाट कैच फायर याद रहाएगा तुम्हें वायर्स देट डू नाट कैच फायर wires that do not catch fire ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अगला used as a lubricant lubricant के जैसा use करते हैं घर में वो लगाई किसी ने aluminium की खिड़की लगते हुए देखा है aluminium की खिड़की सुनी होगी नो sliding वाली खिड़की आती देखी तो होगी जिसमें बीच में एक टो मच्छडवाला जाली रहता है और वो खिड़की रहती slide होती जो aluminium की normal जो खिड़की आँ जो पहले लगती थी लखड़ी की वो कैसे लगती थी मालूम है वो खिड़की बना के लाते तो उसकी चौकहड बोलते थे जो उसका frame होता था और उसका frame दिवार में कस देते थे और कसने के बाद फिर plaster होता था तो वो पूरा पैक हो जाती थी चारो तरफ से frame और फिर उसमें अपन दरवाजा लगा देते थे तो पूरी खिड़की पैक हो जाती थी आजकल की जो अलुमीनियम वाली खिड़की आई कभी अभी तो क्या आप तुँ आनी रहो नहीं तो मेरे ओफिस में आना मेरे ओफिस में सामने लगी एक खिड़की बहुत बेकार तरीके से लगी थे बहुत पहले लगी आज से दस आठ साल पहले तो वो खिड़कीों के साथ क्या प्रब्लम है उस खिड़की में पहले जैसे अभी मेरे आगर में लगी उपर इसी पिछले साल तो उसमें क्या करते हैं पहले जैसे यह दिवार यह दिवार में यहां खिड़की लगानी है तो दिवार में पूरा plaster कर देते हैं पेंट वेंट कर देते हैं इतना हिस्सा खुला छोड़ देते हैं और उसके बाद aluminium की खिड़की बनाक लाते हैं बाहर से उसको ऐसे अंदर ठूशते हैं और screw कर देते हैं चारों तरब से कसा जाती है अब क्योंकि plaster पहले हो चुका है रखने के बाद कभी कभी खिड़की रखने के बाद थोड़ी बहुत जगा जो है वो बच जाती है तो अब ये थोड़ी बहुत जगा बच जाती है हाँ थोड़ी बहुत जगह इसमें बच जाती है तो बची हुई जगह में से क्या प्रॉब्लम है कि बरसात होईगी तो यहाँ से पानी अंदर आता है तो इससे बचने के लिए ये भाई लोग जो है खिड़की वाले यह भी उन्नट टेकनोलोजी से लेस है आजकर यह इतना बड़ा एक तो गन लेके आते हैं गन टाइप का जिसमें ट्यूब लगा होता है गन सौटोब उसको दबाने से निकलता है सिलिकन का पेष्ट उस सिलिकन का पेष्ट चारों जगह भर देते हैं उससे क्या हो गया यह तो सील हो गया दूसरा कैसा है वाटर रेपेलेंट है तो बाहर का पानी अंदर आने नहीं देगा तो सील करने काम आता है क्न सिलिकन तो लिखेंगा अगला यूज़ड एज़ा सील ενट योज़ड एज़ा सीलेंट शीलेंट देखा है क्या लगाते हुए कहां देख लिया घर में लगी थी तो इचले घर वर में काम वाम हो तो बीट-बीट में जाग देखना चाहिए क्या लगा रहे हो करके है नि सिलिकन लगाते हैं यूजड ऐसा सीलेंट और चाहो तो ब्रैकेट में लिख सकते हो विंडो पेंस तो तुम्हें याद रहेगा विंडो पेंस न ये वाला पेंस लिखना है ये वाला ना लिखे है विंडो पेंस ने तो पंडे में आएगा खिडकीम दर्द हो रहा है खिडकी नहीं दिखती खिड़की पे तो खिड़की पे दर्द होता है वह बात नहीं है पढ़ाई लिखा इम कहां गुज जाते हैं चलो विंडो पेंस में लगाया जाता है अभी जैसे होगे और तुद बच्छा है लुब्रीकेंट लिखा दिया कि यूज जैसे माल लो एक हिरोईन है कोई हिरोईन बनना चाहती है एस्पाइरिंग लड़की हिरोईन बनना चाहती बहुत सुन्दर है बहुत गोरी है यह सब तो लगता है ना बहुत अच्छा इसे बात करती अच्छ बोलते हैं तीखा याने मतलब ऐसे वह होना चीए थोड़ा सा वैसे दबावा नहीं होना चीए सुन्दर जो है उसकी डफी परिभाशा में तो उसकी जो नाक है समझ लो वो डब गई है पूरी डब ही नाक है एक दम ऐसे करके तो ऐसे में उसको दुनिया वाले पस पसंद मतलब पसंद इंदा सैंस की श्क्रीन पर अच्छी दिखेगी क्या नहीं अच्छी दिखे तो इसको क्या करना है और तो रगए तो बोले ठीक है उड़ जाएगी इसकी क्या करनी पड़े की कॉस्मेटिक सर्जिरी तो बोले अब ये cosmetic surgery, plastic surgery में क्या करेंगे बोले कुछ नहीं है, आपकी नाग दब गई है side से चीरा लगाएंगे और चीरा लगा के उसमें कुछ ठूज देंगे कुछ ठूज देंगे तो क्या होगा? उनाग उठी रहेगी बोले ठीक है, ठीक है डाक्टर सहाब ठूज दो तो डाक्टर सहाब ने चीरा लगाया लोआ बर दिया अब लोआ बर दिया, मैडम को हो गई सर्दी, मैडम को सर्दी हो गई, 남자 को मिल गया क्या पानी? तो रस्ट लगने लगी उसमें, जंग लगने लगी, हवा तो मिली रही थी, सास ले रही थी तो, तो उसमें जंग लगने लगी, जंग लेने लगने लगी, तो जो फिर वो, सब जंगी-जंगी, मतलब अजीब सा होगा ऐसा मामला, जंग लगने लगी, रियक्टिव होगा, तो ऐसा कोई material भर सकता हो कि जो react करें, नाक अप शरीर के अंदर भरना है, कुछ ऐसा भरू कि जो react करें, जो लोहा भर दिया, तो लोहा में जंग लग सकता है, तो लोहा भरना चाहिए क्या, नहीं भरना चाहिए, sodium भर दो कि sodium, है, sodium भर दिया, सर्दिवर्दी हो गए, नाक अप कहीं से leakage हो गया, तो क्या होगा, जैसी पानी मिलेगा, उसका नाक में आग लग जाएगा, तो ऐसी कोई reactive चीज भर सकता हो कि नहीं, मेरे को क्या चीज भर दिया, ऐसी चीज जो non reactive, तो ऐसी non reactive चीज जो body से react ना सा हो जाए, तो मैंने भर दिया tungsten, tungsten या platinum, tungsten तो ठीक है, platinum भर दिया, gold भर दिया, क्यों, चो कि these are noble metals, यह लोग reaction नहीं करते, तो यह भर दिया, अब वो gold भर दिया, platinum भर दिया, नाक के तरफ सामने, बहुत जादा density होती platinum gold, भार ही होता है, आप देखना gold का, कभी घर में ह तो 100 gram का जो biscuit होता है, घर में, पैसे वालों घर में होता है, कुछ ना घर में होगा सोना, रखा होगा, तो वो इतना सा biscuit है, 100 gram का, मतलब बहुत जादा डेंस होता है सोना, तो थोड़े से में बहुत सारा volume लगता है, 100 gram सोना भर दिया, उसकी नाक में मैंने, तो क्या होगा, इसके सामने तरफ, क्या आगे, वजन आगे, वजन आगे तो वीचारी की मुंड जुग गई, बात करीयो और सर कैसे हैं, बढ़िया आप, को ख खाना काके जाना, और बढ़िया है उसकी, वीचारी की मुंड beauty जुग गई, center of mass, जो बीच में था, अपने वजन डालके कहां क और साथ-साथ कैसी हो, हल्की हो, तो उसके लिए अपन लंग भरते हैं क्या, सिलिकॉन, सिलिकॉन भर देते हैं, ठीक है, वो उसको प्लास्टिक सर्जरी जो बोलते हैं उसमें, तो लिखना भहिया, सिलिकॉन का एक और यूज लिखना, यूज इन कॉस्मेटिक सर्जरी में यूज करते हैं, समझ में आरी बात भहिया, ठीक, हो जाएगा, दैश करके लिखना न, किसी से रिएक्शन नहीं करता, अगला आइडिंग डालेंगे भहिया, कितना परसंट रही है, आगला आइडिंग डालेंगे, सिलिका, सैंड, केमिकल फॉर्मूला है, ऐसा ही हो गया न, सिलिकॉन खतम होगे, यूजेज ऑफ सिलिकॉन इंपोर्टेंट है, स्कूल के लिए, और वो जो तीन यूनिट लिखा है, वो कॉम्टिशन और स्कूल दोनों के लिए इंपोर्टेंट है, मतलब लास्ट वाला पेज होगा, प्रॉबेबली वो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, ठीक, इधर आजओ, और इसमें लिखो सैंड, सिलिका, या SIO2, सबसे पहली चीज़, इसका स्ट्रक्चर पूस्ता है, तो इसका स्ट्रक्चर, SI, इसके चार हाथ होते, हर हाथ में औक्सिजन से जुड़ा होता है, औक्सिजन के कितने हाथ होते हैं, दो, हर हाथ में सिलिकन से जुड़ा होता है, फिर सिलिकन के कितने हाथ होते हैं, चार, तो फिर आगे बढ़ा दो, फिर औक्सिजन, के फिर यहाँ क्या लग जाएगा, सिलिकन, बढ़ा दो, समझ में आरी फिर यह oxygen आ गया, फिर silicon आ गया, फिर यह oxygen आ गया, फिर silicon आ गया, ऐसे बढ़ता जाएगा मामला, ठीक है, ऐसे, बढ़ता जाएगा, समझ में आ रहा है, इस टाइप से, बनता जाएगा, ठीक, परिक्षम क्या पूस्ता है, एक silicon कितने oxygen से bonded है, तो एक silicon कितने oxygen से bonded है, चार, चार से bonded है, यह silicon के कितने sigma bond नजर आ रहे है, चार sigma, zero lone pair, total हो गया, four, hybridization क्या होगी, sp3, geometric SC होगी, tetrahydral, तो यह पूस्ता है, कि each silicon is tetrahydraly bonded to four different, क्या oxygen atom, and each oxygen is bonded to two different, क्या silicon है, समझने आई बाद, structure one off जागे बढ़े, हो गया, लीखेंगे बटा, in silica, in silica, each silicon atom, in silica, comma, each silicon atom, is bonded to, is bonded to, four different, is bonded to four different oxygen atoms, and four different oxygen atoms, and each oxygen atom, and each oxygen atom, is bonded to, two different, to two different silicon SI atom, silicon atom, two different silicon atom, यह पूस्ता भी है, ठीक है, अच्छा, imagine करो, जैसे मेरे को यह पानी रखना है, तो पानी रखने के लिए, यह प्लास्टिक की बोतन है, बाहर से अंदर इसमें steel लगा हुआ है, है ना, अब imagine करो, मैंने क्या किया, sodium का इतना बड़ा टुकुड़ा ले आया है, solid, और उसको kerosene के अंदर बैटके, kerosene में रखके, अंदर हाथ डालके, उसमें छेत करके कार्व बना लिया, ऐसे चूडी बना लिया, और ऐसे डखकन बना लिया, मतलब मैंने sodium की एक बोतल बना लिया, इसमें मैं पानी store करना चाहता हूँ, कैसा आइडिया है, अच्छा आइडिया नहीं, क्यों अच्छा आइडिया नहीं, पानी डालके जैसे ही ऐसे टंगा के मैं निकलूँगा, तो क्या होगा, आग लग जाएगी, कंदा हुंदा जल जाएगा, समझ नहीं बहुत, तो sodium की बोतल में पानी store नहीं करते हैं, क्यों store नहीं करते हैं, चोंकि sodium और पानी एक दूसरे से react कर लेते हैं, हमेशा उन्हीं चीजों को एक दूसरे में store करते हैं, जो आपस में reaction ना करते हूं, जो आपस में reaction करें, उन्हें एक साथ store नहीं किया जाता है, जो आपस में reaction करें, ठीक है, उसी प्रकार, हम लोग lab में, सारा chemical काय में store करते हैं, काच्च की बोतलों में, काच की बोतल होती ही लैब में काच की बोतल में क्यों इस्टोर करते है चुकि काच किसी भी चीज़ से reaction नहीं करता है ऐसा है काच का main ingredient क्या होता है rate तो silika जो है it is chemically inert ये किसी से reaction नहीं करता केवल दो लोगों से react करता है ओ लिखना है तो लिखेंगे भईया SiO2 is chemically inert SiO2 is chemically inert इसका प्रमान मैंने आपको दिया कि लैबोरेटरी में हम काच की बोतलों में सारी चीज़ें स्टोर करते हैं क्योंकि काच में जो rate होती हो किसी से reaction नहीं करती SiO2 is chemically inert it reacts with only two it reacts with only two compounds केवल दो लोगों से react करती है सबसे पहला SiO2 react करती है NaOH के साथ reaction with NaOH NaOH के साथ react करती है लेकिन आप बोलो गया तू NaOH तू लैबोरेटरी में उसी में रखा रहता काच की बोतल में सर आप तो बता रहे हो ना कि काच किसी से react नहीं करता है इसलिए उसमें सब चीजी स्टोर करते हैं और आप बोल रहे हो NaOH react करता है जबकि लेबोरेटरी में NaOH तू काच की बोतल में क्या चल रहा है ये है पागल बना रखा है भई है ऐसा नहीं NaOH से करता है react इसका प्रमान देखो भई मैं जब तक स्कूल में था मैं बिल्कुल नहीं पढ़ता था मेरे गुरुजी ने मेरेन में पढ़ता था मैं अपनी क्लास में फास्ट आया था हो बात अलग है मगर स्कूल में फास्ट आना इस एनदर डिफरेंट टाइप अफ तिंग उसके लिए आपको पढ़ना नहीं पढ़ता चुकि वह तो क्या एंसी आटी हाई कित्ती बड़ी है उसको पढ़ना है और पता ही पेपर में क्या आना है इतना तो स्कूल वाले इंपोर्टेंट दे देते हैं और बोर्ड में तो सारा पेपर आउट होता ही है पर पांच साल का पेपर पढ़ लो उसमें से सब आना है कुछ ऐसा है नहीं कि स्कूल में में कितने में उस समय उस जमाने में मतलब अभी जैसे 95 किसी भी आरे गारे स्पूचो कितना है 95 परसेंट मत तुमें नहीं बोल रहा हूँ मगर आजकर बहुत ज्यादा कॉमन हो गया है 90 परसेंट प्लस वाले तो इतने बच्चे इंताहा नहीं है चुकि CBS सी थोड़ा नंबर बाढ़ती भी है ले जाओ बुले कैसे अच्छा लग रहा ले जाओ बुले हमारे जमाने में उतना परसेंटेज नहीं आता था मेरा 86 ऐसा कुछ परसेंट था मैं अपनी क्लास में फर्ष्ट आया था 86 परसेंट में उस जमाने में उतना परसेंटेज आता नहीं था 10-12-13 साल पहले एक बात है तो स्कूल के मास्टर साहब ने ये बताया ने और फिर उसके बाद जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो मैंने पढ़ा कि अच्छा ऐसा यो टू N.A.O.H के साथ रियक्शन कर लेता है और उसके बाद मैं कभी स्कूल गया नहीं चेक करने के लिए मगर ऐसा किताबों में लिखा हुआ है कि जो N.A.O.H की बोतल आपके पास है मौका आप जैसे स्कूल जाए तो इस स्कूल जब भी जाओगे इस लेबोरेटरी में N.A.O.H की जो बोतल है उसका जो ढखकन होगा स्कूल में प्रेजेंट एने वेच दोनों ने मिलके N.A.O.S.I.O.3 सोडियम सिलिकेड बना दिया सोडियम सिलिकेड सहन आ है और इसकी वज़े से क्या हुआ है वहाँ जाम हो गया ठीक है ये नोट करेंगे रियक्शन फिर मैं लिखा दूँ तो मैं उसके बाद कभी स्कूल गया नहीं कि देखने की धककन जाम है की नहीं आप स्कूल जाएंगे तो स्कूल में देखने धककन जाम है की नहीं होगा जाम तो आपन NCRT वालों को लेटर लिखेंगे कि तुम्हारी ऐसी तैसी तुम जाले गलत पढ़ा रहे हो बच्चो हमारा तो ठीक है हमारे आने वाली पीडी खराब कर रहे हो इधार आओ बताये तुम्हें N.A.O.H. लिख लिया लिखना इट इस एविडेंट from the fact इट इस एविडेंट from the fact that stoppers of glass bottle stoppers of glass bottles used for storing N.A.O.H. used for storing N.A.O.H. gets jammed gets jammed बस बहुत gets jammed jammed होगा है और के जाब कहां jam होगा होई ही और के N.A.O.S.I.O.T. solid gel type का होता है थोड़ा सपी दीरे से solidify हो जाते है एक बुरिया पुछरी किस फॉर्म में मिलेगा solid जैसे ही होगा ठीक है यह होगा पहला reaction दूसरा reaction लिखेंगे reaction with HF reaction with HF hydrofluoric acid के साथ reaction reaction with HF इसमें क्या होता है आप लोगों ने देखा होगा कहीं जैसे उसमें जाओ न गैनों के शोरूम में बड़े बड़े जो शोरूम है अपने सदर बजार में आड़बोर उपे लगा लगा के जो बनाये हुए या कोई ऐसे बड़े शोरूम में जाओ तो शोरूम में जो काच का दरवाजा होता है वो काच के दरवाजे में कहीं बार लिखा होता है वेलकम काच में लिखा होता है काच में बतब स्टिकर शिपका नहीं बोर रहा हुए काच में ही हो एक अलग ताइप से थोड़ा उपेक करके उसको डिजाइन बना रहता है काच में और कहीं नहीं तो घर में देखना घर में बैठे हो जो घर में dressing table होगा dressing table का जो आइना है उसके आजुबाजु ऐसे करके पतली सी लाइन बनी होगी पतली सी लाइन ऐसा frame type का dressing table में दिख जाएगा रहता है ऐसा तो अब ये जो ऐसा है ये design जो है ये tea table में मिल जाएगा ये design जो है इसको कौन ठोक ठोक के बना रहा है ठोक के नहीं बना सकते न तूट जाएगा काँच तो that process is called itching of glass glass की खुजली कर देते हैं itching of glass कैसे करते हैं इसमें क्या करते हैं जैसे ही मेरे को welcome लिखना है समझ लो और ऐसा frame बनाना है तो मैं इतना बड़ा काच का तुड़ा लाऊँगा इसके पूरे में wax लगा दूँआ wax के टंकीम डुबा के निकाल दूँआ तो पूरे में wax लग गया अब इसके उपर जैसे मेरे को welcome लिखना है तो मैं चाकू लेके या कोई भी instrument लेके welcome लिखा वाला हिस्सा जो है वो खरोच दूँगा तो खरोचने से क्या होगा उतने हिस्से से welcome जहां लिखा है वो exposed हो जाएगा बाकी सब में तो wax लगा हुआ है मालो मेरे को यहाँ पर एक ऐसा कुछ ऐसा box बनाना है कुछ है मेरे को यहाँ पर तो मैं इतना हिस्सा क्या करूँगा खरोच दूँगा खरोच दिया वने ठीक है तो wax यहाँ से हड़ गया अब मैं इसको उठा करके HF के tank में डुबा दूँगा HF जिसमें रखाओ तो HF के tank में डुबाने के बाद SiO2 is your glass it will react with HF and it will produce H2 SiF6 यह बनाता है H2 SiF6 इसको कहते है hydro silisic acid यह hydro silisic acid यहाँ deposit हो जाएगा और यहाँ deposit होने के कारण इतना हिस्सा separate type का अलग रंग है यह तो transparent होता है यह separate type का हो जाएगा ठीक है अभी घर में जाके देख लेना आईने में जो भी लगाओगा चाहरा देखने वाला वो आईने में side में ऐसा जरूर design बना रहता है कई बही बार ऐसा side में देखा होगा वो design कैसे बनाया है eating of glass ठीक है this process is called eating of glass eating of glass क्या होता है यह पूस्ता है glass में drawing करने या glass में art बनाने के काम आता है पहली चीज दूसरा इसमें जो hydro silicic acid बनता है इसका formula पूस्ता है तो यह क्या है H2Si F6 है यह चीज याद रखना है चलो note करो फिर आगे बढ़ेगे दोनो reaction important है आगे adding जालेंगे भाईया यह हो गया silica के बारे मकाहनी silica में क्या क्या याद रखना है silica में याद रखना है silica के अंदर एक ऐसा ही चार oxygen से जुड़ा होता है hybridization sp3 होती है silica कितने लोगों से react करता है केवल दो पहला एने ओएच और दूसरा HF HF के साथ reaction क्या बोलते है itching of glass वो याद रखना है आगला adding डालेंगे भाईया silicates silicates यह important है silicates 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 का जो basic unit होता है basic unit होता है silicates का यह अब भी पिछले साल नीट में पूछा है इसमें से एक सवाल basic unit होता ही होता है SiO4 minus 4 it is the basic unit of silicate हाँ तो silicate जो है इनका basic unit होता है SiO4 minus 4 इसका जो structure होगा Si होगा central एक O पे माइनस दूसरे O पे माइनस तीसरे O पे माइनस चौथे O पे माइनस O minus single bond बनाता है याद करो Si के 4 हाथ होंगे carbon family का carbon silicon 4 हाथ होंगे एक O माइनस एक और O माइनस एक और O माइनस और एक और O माइनस ठीक है? कोई कुछ बोला था न? अच्छा मेरे को सुराइं दिया यह बनी है अब इसमें जो है hybridization क्या होगी पूछेगा कितने sigma bond है इसमे? 4 sigma 0 lone pair total कितना होगे 4 4 होगा तो कैसा होगा SP3 SP3 कैसा होगा होगा तो कैसा होगा tetrahydral तो यह tetrahydral होता है अब tetrahydral का idea थोड़ा बहुत है आप लोगों को tetrahydral कैसा दिखता है tripod stand के जैसा दिखता है एक डंडी नीचे एक इधर एक इधर बीच में हो और एक डंडी उपर समझे लो tripod stand के जैसा tetrahydral होता है तो tripod stand के यह बीच वाला हिस्सा यहां से तीन डंडी जुड़ी नीचे गई है एक, दो, तीन और एक डंडी उपर गई है ओमे this is your SIO4 कैसा दिखेगा अभी आप इसको सामने से देखे रो मेरा के tripod दोनों बीजी है दो ट्राइपोड है भाई के पस दोनों बीजी नहीं तो मैं आपको निकाल के दिखाता तो आपको समझ में आता यह tripod को ऐसे पकड़ते हैं ट्राइपोड एक, दो, तीन, चार इसको ऐसा देखना है समझ दो सामने से देखना है उपर से देखना है, उपर से उपर से देखो कि तो क्या नजर आएगा आपको ओ नजर आएगा ओ के ठीक नीचे क्या आएगा ऐसा ही आएगा ठीक नीचे और यह तीन डंडी जो दिखेगी ये तीन जो ट्राइपॉड के जो तीन नीचे वाले लेक्स होते हैं ये किस फैशन में होते हैं ट्राइंगुलर फैशन में होते हैं तो आपको नीचे ये ट्राइंगल नजर आएगा ये एक ऑक्सिजन ये दूसरा ऑक्सिजन और ये तीसरा अब मैं ऐसे दिखा सकता हूँ आपको, हाँ यार मैं तो भूली गया थे, कि ट्राइपॉड आने से पहले भी हम लोग पढ़ाते थे थे, तो ये इसको भूली गया थे, ये, ये यूँ, ये एक ट्राइपॉड इस्टेंड है ना, ये पीछे भी है ठोग इसका ये देखो दि ट्राइंगुलर, तो ऐसा देखना इसको, यहां से, यूँ करके, यूँ देखोगे, तो ये ऐसा O हो गया, उपर वाला O, ये वाला, यहां बीच में कौन होगा, ऐसा ही, और यहां देखोगे, तो एक O यहां उपर है, एक O यहां है, और एक ये वाला है, जो मेरे हाथ में जो इससे भी जुड़ा है इससे भी जुड़ा है इससे भी जुड़ा है और इस SI के ऊपर इसको टू डाइमेंशनली रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहो है तो यहाँ पर जो यह SI है बीच में जो बीच में है SI है इसके ऊपर एक और क्या है ओ तो जब उपर से देखोगे तो O और SI एक के उपर एक नजर आएंगे तो यहाँ पर हो गया एक और O यहाँ है समझ में है हर O पर कौन सा चार्ज है नेगेटिव तो यह बन गया आपका SI O4 माइनस 4 का स्ट्रक्चर समझ में आया भई यह ठीक हो जाएगा पेपर में पूछता है Types of Silicate तो Types of Silicate तो सबसे पहला Silicate का टाइप है Number 1 Is Orthosilicate Orthosilicate Is अकेला Silicate क्या है Orthosilicate यानी अकेला Silicate जो अभी तक क्या पन पढ़ते आ रहे थे इसका जो basic unit होता है basic unit वही होता SiO4 minus 4 जो अभी तक अपन पढ़ते आ रहे थे इसका एक example जिसको कहते है Jircon इसका formula होता है ZRSiO4 this is called Jircon 2015 के शुरुवात की बात है मैं कूटा में था और मैंने अकास छोड़ा था और मैं LN join किया था तो वहाँ एक ऐसे सेंटर पर रखा था जहां बिल्कुल काम नहीं रहता था Zero work at all तो हम लोग ऐसे दूपतापते रहते थे तो एक दिन और मतलब एक दूसरे के काम में इधर उधर आते जाते रहते थे तो एक दिन जो है एक बहाँ senior faculty थे मतलब जिनकी उमर अच्छी थी मगर मैं तो चौबीस पच्चीस साल कही था तो चौबीस कही था उससम पच्चीस भी नहीं वा था तो वो मेरे पास आए बिलकुल बच्चे जैसे ही मानते थे अच्छे बड़े मेरे उनके बच्चे थे उससा मैं 18-18 साल के मैं चौबीस का था तो बच्चे जैसा था तो मेरे पास आए बोले मुहित क्या कर रहा है मैं बोले कुछ नहीं सर कोई काम नहीं बोले चल गुमा के लाता हूँ तो कई बार कोई ऐसे बोलता है गुमा के लाता हूँ तो फिलिंग आती साले में तो बढ़िया उनकी कार में बैठे और कोटा में हम लोग कोचिंग वाले एरिया में थे जो एरिया बहुत आउटर में हो सिटी में लेके जाने लगे मेरे को बोले सर कहा जा रहे हैं अपन करके बोले आज मेरी साधी की सालगीरा है मैं बोले बढ़ाई हो सर बोले यार वो मैं बढ़ाई हो साधी की सालगीरा बता रहा कहीं मेरे से नहीं गिफ्ट करीद वाले बोले चल मेरे गिफ्ट दिला एक ठो मैं गरी बाद मी कहां से दिलाऊंगा बोले मेरी साधी की सालगीरा है तो मैं सोच रहा हूँ बीवी के लिए गिफ्ट ले लू करके, तो मैं बोला क्या ही लेगा बीबी के लिए गिफ्ट पर्फ्यूम अर्फ्यूम लेगा और क्या, मैं बोला ले लो सर क्या लोगे सर यही ले दे पर्फ्यूम अर्फ्यूम मिल जाए मोबाईल गुलाब गुलाब ले लो करके, बोले नियार मैं सोच र तो दिखाना शुरू किया, बोले ये हीरे में है और ये जिरकन में है, मतलब ये हीरे का है और ये जिरकन का है, फिर बोले ये हीरे का है, ये जिरकन का है, फिर बोले ये हीरे का है, ये जिरकन का है, हीरे का है, हीरा अपने समझ आ रहा है, जिरकन अपने समझ नहीं आ रहा है, जिरकन क्या है जिरकन जिरकन समझ में नहीं आ रहा है तो थोड़ा देर तक तो चलता रहा मामला उतने में उला रहा है आदमी पल्टा उठाने के लिए तो मैंने पूछ लिया सर ये जिरकन क्या होता है करके तो मेरी तरफ देखा बोले भग गरीब इसको कुछ भी नहीं आता गर गया मैं बोल अब चल जैसा भी बता तो पता तो चल बोले जिरकन याने आर्टिफिशियल डाइमंड तब मेरे द्याना है जिरकन हम लोग भी पढ़ाते हैं जिरकॉन अब वो तो सुनार था उसको नहीं पता होगा यह जिरकन है कि जिरकॉन जिरकन भी बोल सकते हैं उसको स्पेलिंग देखके तो जिरकन यह क्या होता है यह होता है आर्टिफिशियल डाइमंड तो उस दिन मेरे को पता चला कि जो मैं इतने साल से artificial diamond, artificial diamond चिला चिला के पढ़ा रहा हूँ वो बजार में मिलता भी है तो आपने पैसा हो तो आप जा के खरीच सकते ठीक है ने कई बार बच्चा आके पूछता न सर आप जो ये आज कल रितिक रोसन पूछ रहा टीवी में बोले हम जो पढ़ा रहे हैं कभी-कभी मैं सोचता हूँ हम जो पढ़ा रहे हमारे बच्चों के काम आएगा कि नहीं आएगा अब सब आता है काम ऐसा थोड़ी नहीं कुछ काम नहीं आता सब काम आता है मजाट कल रहा है चलो तो ये हो गया basic unit जिसको कहते है और तो सिलिकेट इतना नोट करो फिर आगे का पढ़ाऊंगा सिलिकेट में तो क्या पढ़ा है बच्चों को बच्चे कोडिंग पढ़ा दो तो क्या करेगा एप बनाएगा अब पचास हजार एप है प्लेइस्टोर में जिसमें से एक तेरे खुटका एप है जिसको कोई डाउनलोड नहीं कर रहा बेवकूप बनाना है बेवकूप बहुत बड़ी चीज हो गई कि अन्म टुटोरियल के दो एप है प्लेइस्टोर में दो एक होता मेरे दो है अब कितने में बने हैं मालूम है मतलब मत पूछो कितने में बने हैं बताने में भी शरमाती मेरे को दूसरा वाला तो अभी मतलब मैंने फ्रीमे बनवाया है समझ लो नेक्स्ट टू फ्रीमे पहला वाला महंगा बना तो पहला वाला है भी अच्छा तो आज कल कोई भी बना ले रहा एप अच्छे से पढ़ाओ लिखाओ पहले बच्चे को डाक्टर इंदिनियर बनाओ वही है कमाई आज की आने वाले बविश्च में सबसे ज़्यादा कमाई होगी डाक्टर होगी जो कि यह जो आई है न बिमारी इतना जल्दी इसमें निजात नी मिलने वाली लोग कमजोर भी हो जाएंगे और आगे बविश्च में इंसान पता नहीं और कौन-कौन सी बिमारी लाएगा चाइना वालों को कब तक रोखोगे मगर मच पकड़ने चल दिये हो तो कि मगर मच खाएंगे इस बार करके यह बन जाएगा तो बताना मैं आगे बढ़ाऊंगा चार-पांच प्रकार हो रहे है जैड आर जिर्कोनियम जिर्कोनियम का वो है जिर्कन हो गया है चलो यह था पहला दिस इस और तो सिलिकेट दूसरा लिखेंगे नंबर टू इट इस कॉल्ड पाइरो सिलिकेट पाइरो सिलिकेट में क्या होता है दो यूनिट होते हैं यही आपको समझना है बस में इसमें न दो यूनिट होते हैं दो यूनिट ये दो यूनिट होगा एक उपर भी है इसके जो इमेजिन कर लेना है ये दोनों आपस में जुड़ेंगे एक उक्सिजन से अब यहाँ जो बीच वाला उक्सिजन होगा उक्सिजन के किते हाथ होते हैं दो तो बीच वाला उक्सिजन जो है दोनों पकड़ लेग और दो bond बना रहा है oxygen मतलब उस पे negative charge नहीं होगा एक bond बनाता है negative charge वाला oxygen एक bond बनाता है जब दो bond बना रहा है मतलब उस पे negative charge नहीं होगा तो ये दो unit होगा ऐसे करके एक triangle ये दूसरा triangle दोनों आपस में जोड़ना है through one oxygen atom ठीक चलाओ दिखाता हूँ शायद समझ आजाए क्या हो रहा है यह हो गया एक यहाँ बीच में SI है इससे जुड़ा इससे जुड़ा इससे जुड़ा एक oxygen एक unit हो गया और यह दूसरा unit हो गया यह दुकेला silicate यह जुड़ गया समझ में आरी बात कहां कहा negative charge होगा इसमें यहाँ negative होगा यहाँ negative होगा यहाँ negative होगा यह उपर वाले नेगेटिव होगा और यह उपर वाले नेगेटिव होगा यह वाले oxygen पर negative charge नहीं होगा, चुकि यह दो लोगों में share हुए है, इसका basic unit का formula पूसता है, तो basic unit का formula गिन के बताना है, पस इतना याद रखना है, वो oxygen दो यूनिट में share होगा, उस पर negative charge नहीं होगा, इसमें SI कितने नजर आ रहे हैं आपको, दो, अच्छा यहाँ जो यह इसमें मैं लिखना भूल गया था, यहाँ यह जो चितर बनाया था ना, यहाँ ऐसे करके लिख लेना, silicon है और गोला लिख के कर लेना, oxygen है, चितर बनाया तो उसका की तो लिखोगे ना, silicon और oxygen, ठीक है, अब इदार आज़ो, यह pyrosilicate इसका basic unit पूसता है, तो इसका basic unit में कि oxygen काउंट करो, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, उपर वाले, SI207, minus charge, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, SI207-6, यह पूसता है, basic unit, ठीक, अगला आजाओ, pyrosilicate के बाद तीसरा आता है, which is called cyclic silicate, cyclic silicate, मतलब नाम से समझ में आ रहा है, कैसा होगा, गोड़-गोड होगा, है ना, तो गोड़-गोड़ कराना है, इसको आजाओ इदा, यह हो गया, यह पहला silicate बना दिया मैंने, एक silicate इसी को ले करके, और बना दिया, और एक silicate यह बना दिया, दिख रहा है, cyclic, बन गया ना, एक cycle में जूड़ गया है, अपस में, तीन मेंबर, अब बताओ भया, यह वाला oxygen दो लोगों में share हुआ है, यह वाला oxygen भी दो लोगों में share हुआ है, इस पर minus charge नहीं आएगा, यह उपर वाले oxygen पर आएगा, यह कोने वाले पर आएगा, यह कोने वाले पर आएगा, और यह उपर वाले जो है, इन में भी आएगा इन तीनों पर नहीं आए बेसिक यूनिट पूस्ता है SI कितने नजर आ रहे हैं तीन Oxygen count करो उपर से आ जाओ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 SI के O हो गया 9 Minus charge count करो 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह हो गया इसका basic unit तीन वाले का समझना है कैसे किया ठीक यह note करेंगे फिर मैं एक बताऊँ हुआ वो बना के दिखाना मेरे को जल्दी से करो silicate खतम होगा hydrolysis पढ़ेंगे hydrolysis पढ़ने के बाद देखते और क्या क्या कर सकते वो त्योरी England 80 पे 8 हो गई है इंडिया तो आज रात के जीच जाएगी यार दस बजे तक का मैच पढ़ा अभी तो बाप रे कोन मैं भई एसा खतरनाक बॉनर अपने है अकसर पटेल फिर से पांच विगेट 14 और मजाग चल रहा है इननों को तो खेला रहे हैं टाइम पास करा रहे हैं यार मैच तो देखने लाए कि स्थितिम पहुच गया है अब यहां से अगर इंडिया हार गई तो तो बहुत गलत बात है क्लास खतम होगी तो पता चलो तब तक बैटिंग खतम होगी मैच देखने हूँगा वो चालू कर तो क्या बोल रही हो बेटा गुडिया कुछ बोल रही चैट वाले में बटन दबाते चे रोई शर्मा बना लेगा उतना रोई शर्मा ही बनाएगा और के रोई से क्रिकेट की फैन यार बढ़िया देखो जमाना कितना बदल रहे है एक हमारी धरम पत्ती एक बार ना इन दौर में थे हम आईपीयल का मैच हुआ कसम से सची घट न बता रहा है तो मेरे पीछे पड़ा कि बोले आईपीयल का मैच देख में जाने नहीं नहीं साधी हुई थी भाई साब ब्लैक में टिकेट खरी थी तीना जार रुपे की एक दो लोग ते छे जार रुपे की टिकेट करी थी चे जार रुपे की टिकेट करीट के मैच देखने पहुचा मुंबाई इंडियन्स और किसी एक का मैच था मैं भी भूल गया किसका था अब बाई साब वो बैटिंग कर रहे जा रहे ना उनीचेवे वर में मुंबाई इंडियन्स और RCB का मेंच था, तो सायद RCB बैटिंग कर रहे थी, पहली इनिंग के on07 वर में मेरी बीवी बोलती है , RCB बैटिंग कर रहे हैं मेरी बीवी बोलती है मुंबैई वाणे कितना रण बनाएंगे करके मैं बोला भग गरीब तेरे चकर में ॅपर लग जया को यह नहीं पता कि कॉन सी टीम बैटिंग कर रही है बोले मैं उत देखने नहीं है मैं जिह क्या देखने आइ हैं मैं मैं स्टैडियम का महल देखने आइ मैं बोले 6000 उपर लग जयair मेरे तेरे के स्टेडियम के महाल के चक्कर में फिर वहाँ बोली कहाऊंगी करके तो खाना भी वो भी खिला है उसको पेटीज वेटीज जाके लेके आया है मैं बुलाया तिस अच्छा टीवी में देखने मज़ाता है हो गया? अब ये काम करें आप लोग मेरे को न ये हो गया तो इसको इधर कर देता हूँ एक बना के दिखा है मैं थोड़ा सा आपको बता दे रहाँ ऐसे न छे मेंबर का साइकल बनाना है आपको ये पहला है ऐसे समझे रहो ये पहला बना दिया यहाँ ऐसे दूसरा बनाना यहाँ ऐसे तीसरा बाकी का तीन खुद बनाना समझे रहो? और बीच में इसमें सिलिकन और यहाँ ओपे माइनस समझे? अच्छा दिखाई नहीं दिया अब देख अभी क्या बनाया मैंने ये? एक, दो और तीन सिलिकेट जोड़ दिये, चार, पाँच और छे यहाँ खुद जोड़ने है अब आगे के यह बीच में होगा, अब बीच में एक क्या होगा? सिलिकन, इस से जुड़ेगा, इस से जुड़ेगा और इसके उपर क्या होगा? ओपे माइनस तो बाकी बचा हुआ खुद बनके मेरे को बेसिक फॉर्मूला क्या है वो जानना है तो बेसिक फॉर्मूला इसका जैसा यह निकाला न, SI309 वैसा इसका फॉर्मूला निकाल के देंगे जल्दी से ओ, असी पे नौ होगा अब भी अब भी मैच चल रहा है कौन है अक्सर पटेल अस्विन के चार अक्सर पटेल के पाँच यह तो पूरे मजे लेके मैच करवा रहे है यह भी स्विनर लोग तोटल ओवर कितना हुआ है दिखा नहीं रखेश में 29 ओवर हुआ है जिसमें से 15 पेका है अक्सर पटेल और 14 पेका है अस्विन किसी को बॉलिंग ही नहीं दिये दोनो बाप रे बाप यह लोग बॉलिंग कर रहे हैं क्या कर रहे हैं सब को बोल्ड और LBW बस ऐसे टाइप से रंगोली बना सकता अगले साल के रंगोली कॉम्पटिशन में बीच में हो आ जाएगा सब पे माइनस अर भाइया और जो रंगोली कॉम्पटिशन जीते हैं सर्टिफिकेट और इनाम तो ले जाना यार पेक करके रखे हुए हमारे पस भूल जाते हम कभी आओ इधर आप याद रखके आपको पता है आप जीते हो तो इनाम ले जाए सर्टिफिकेट ले जाएगा अंदर वाले उपर में जो लगें इनमें तो माइनस मैंने लगा ही दिया है बहुत बढ़िया आत्मे का फॉर्मूला आगया उसका ऐसाई कितने नजर आ रहे है छे एसाई सिक्स ऑक्सिजन काउंट करते हैं आजाओ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदर, सोला, सत्रा और अठारा तो यह होगे एसाई सिक्स ऑक्स ऑक्स ऑक्सिजन काउंट करते हैं आजाओ एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, आठ, नो, डस, ग्यारा, बारा, माइनस ट्वेल्फ, यह बेसिक उनिट है, अब इसका जनरल यूनिट जो है, साइकलिक सिलिकेट का जो जनरल यूनिट है, वो पूसता है, देखो, तीन है, छे है, तीन है, नो हो गया, छे था, 18 हो गया, एन, 3N, थ्री टाइमस लग रहा है, तो यह बता है, SI O 3, whole N, this is N, and this is 3N, ठीक, एक आएगा, इसका तीन गुना आजाएगा, 3, माइनस 6, 6, माइनस 12, पावर में क्या जाएगा, माइनस 2N, तो यह वाला पूसता है, पेपर में इसको याद रखेंगे, नोट कर ले हो गया चलो आगे बढ़ें इसके बाद cyclic silicate के बाद आता है chain silicate chain silicate अब इतना important नहीं है chain silicate में क्या होगा chain बन जाएगे इस टाइप से अब मैं हाँ बेटा बोलना क्या बुरी हाँ सर के आगे लगता है मारा संपर्ग तूड़ गया chain silicate इस टाइप का बनेगा अब यह भाईया मैं आगे बना नहीं रहा हूं इसलिए नहीं बना रहा हूं चोकि इसकी फिलाल जरुवत नहीं है अब आएगा तो नहीं बना लोगे क्या करोगे यहाँ पर क्या लगा लोगे ओ यहाँ पर यहाँ पर सब जगा क्या लगा लोगे ओ बीच में सिलिकन यह ओ कर लोगे आएगा तो यह होगे chain silicate दूसरा chain silicate के बाद बनता है sheet silicate sheet silicate क्या होगा पूरे में draw कर लो और तीसरा बनता है three dimensional silicate जो 2D के साथ क्या हो जाएगा 3D बहुत सारी sheets में draw कर लो ठीक है चलो note करो इसको दोनों को बहुत अटक रहा है क्या है एक बार मैं भी leave करके आता हूँ फिर आगे पढ़ेंगे ने चलो chain silicate sheet silicate three dimensional silicate यह हो गया silicate हम आपने हाँ पर आगे adding आ लेंगे भई यह hydrolysis reactions hydrolysis reactions hydrolysis reactions यह कुछ reactions है जो अपने को पढ़ने है hydrolysis याने क्या होगा बोलो breakdown in presence of water तो यह हो गया breakdown ब्रेकडाउन लिख लेना breakdown in presence of water इसको कहते है hydrolysis breakdown in presence of water ठीक है सबसे पहला लिखेंगे number one SI CLO4 SI CL4 SI CL4 इसका hydrolysis कराना है इसमें क्या डालना है पानी तो देखो क्या होगा मैं थोड़ा सा आपको हिंड दे दे रहा हूँ SI CL3 और एक और CL लगा दिये तो बोलो CL पर कौन सा चार जाएगा जी partial negative और SI पर कौन सा आएगा partial positive यह कैसे तूटेगा H plus OH by 10 यह जो positive है इससे कौन जूड़ जाएगा OH क्या बना लेगा बोलो SI CL3 और OH बन गया अभी इसमें 3 CL और लगे मैं चाहूं तो कितनी बार hydrolysis और करा सकता हूँ जी 3 बार hydrolysis करा सकता हूँ तीन बार hydrolysis कराओंगा तो क्या होगा क्या हूँ आइडरोलिसिस में CL बाहर निकला उसकी जगा कौन लग गया OH यहां से CL और यहां से H मिलके क्या बना लिए HCL सबच मैरी बात अरे 4 CL थे एक CL अटा के उसकी जगा क्या लगाया OH तीन बार और कराओंगा तो बाकी बच्चे तीनों CL की जगा भी क्या लग जाएंगे तीन मोल और OH तो यह बन जाता SI OH whole 4 और तीन मोल HCL तो यह final product हुआ किसका hydrolysis का किसके SICL4 के ठीक दूसरा अच्छा इसके hydrolysis के लिए जो hydrolysis के लिए basic requirement है वो basic requirement क्या है कि यहां जो यह silicon होता है इसका atomic number 14 होता है 3S2 3P2 3D 0 होता है इसके पास होता है vacant 3D orbital और vacant 3D orbital में कौन अटेक करता है OH अटेक करता है सबसे पहले इसको mechanism जो अभी अपने scope से बाहर है ना class 12 में फिर से पढ़ा दूँगा 12 में आप एक पढ़ लोगे SN1, SN2 reaction तो आपको समझ आने लगेगा vacant 3D orbital के कारण यहाँ hydrolysis होता है अभी तना याद रखना है जैसे मैं बात करूँ CCL4 की CCL4 का hydrolysis कराना जा रहा हूँ सेम प्रोसेस है तो अपने को लगता है जैसे SI CL4 था उसी का छोटा भाई कौन है CCL4 तो यहाँ reaction क्या हो जाना चाहिए वहाँ बन रहा है SIOH whole 4 यहाँ क्या बनना चाहिए COH whole 4 लेकिन यहाँ reaction नहीं होता no reaction क्यों reaction नहीं होता reaction नहीं होने का कारण है कि carbon का atomic number 6 2S2 2P2 configuration होती है 2D नहीं होता इसके पास vacant D orbital नहीं है तो vacant D orbital नहीं होने के कारण vacant D orbital absent होने के कारण CCL4 का hydrolysis नहीं होता है यह बात याद रखने इतना note करो मैं एक minute में आ रहा हूँ और फिर उसके बाद आगे पढ़ेंगे इससे आगे बढ़ेंगे यह इनका hydrolysis हो गया याद रखने CCL4 में hydrolysis नहीं होता why? due to absence of vacant D orbital यह पूसता है ठीक है? आगे बढ़ेंगे अगला तीसरा BCL2 बहुत आसान है BCL2 दो मोल पाणी डा लिए चलो कोशिश करिया hydrolysis क्या होगा? हो गया? कैसे तूटेगा बोलो? CL पर कौन सा चार जाएगा? CL पर partial negative beryllium पर water कैसे तूटेगा? H plus OH minus CL minus की जगा क्या लगा देंगे? OH यह बन गया B E O H hold twice दोनो CL अटा दिया B E O H hold twice और साथ में क्या? दो मोल्स of HCL इसका एक और step में hydrolysis इसका कराते है अपन alkaline hydrolysis क्या कराते है? alkaline hydrolysis तो alkaline hydrolysis क्या होता है? मतलब और क्या ले लिए है मैंने? OH alkaline याने क्या है? base और base के presence में सबसे पहले तो यही बनता B E O H hold twice लेकिन alkaline hydrolysis याने water in presence of क्या? base base ले लिया base यह जो B Beryllium Hydroxide होता है इसका एक थास बात होता अगर याद हो तो Beryllium second group का member है second group वालों को कहते है alkaline earth metal लेकिन Beryllium को नहीं कहते है alkaline earth metal क्यों नहीं कहते है? चोकि Beryllium कैसा होता है? it is amphoteric और amphoteric है मतलब OH- से reaction कर सकता है कि नहीं कर सकता है कर सकता है क्योंकि amphoteric species react with base also base से reaction कर लेगा आप देखो B.O.H. hold twice B.O.H. B.O.H. यह B.O.H. hold twice का structure है यहाँ पर दो electron है इस bond में यह वाले bond में कितने electron है? दो total इसके पास कितने electron हुए? चार कितने electron होने चाहिए थे? आठ हैं कितने? चार यह दो bond और बना सकता है तो दो bond और बना लेता है basic medium में basic medium में बनाता है B.O.H. hold 4 लेकिन 2.O.H. minus जुड़े तो इस पर minus charge भी आएगा B.O.H. hold 4 minus 2 बनता है समझ में आया है कैसे बना? हो जाएगा? ठीक यह है alkaline hydrolysis बढ़ ज्यादा नहीं बचा है अपना hydrolysis यहाँ plus लगा लेना अगला reaction कराएंगे आप तीसरा B.C.L. 3 का चलो hydrolysis कराओ normal hydrolysis जो जानते हो कुछ नहीं करना उपर जैसे करा रहे हो वैसे ही होगा तुम हमारे थे बन गया? क्या बनेगा? बोलो B.C.L. 3 में आगे बढ़ें अब B.O.H. whole Thrice कैसा होगा? ऐसा कितने electron नजर आ रहे हैं इसके पास? 6 electron होने कितने चाहिए? 8 इसको कितने electron की कमी? 2 2 electron के लिए कितना bond बना सकता है? एक bond में 2 electron होते हैं तो अब अगर मैं इसका alkaline hydrolysis कराता हूँ alkaline hydrolysis कराता हूँ तो alkaline hydrolysis से क्या बनेगा बोलो? पहले तो B.O.H. बन गया वही अपना B.O.H. whole Thrice basic medium में डाल दिया तो 1.O.H. और ले लेगा एक O.H. और ले लेगा तो B.O.H. whole 4 उपर वाले में minus 2 आया था इसमें कितना आएगा बोलो? इसमें आएगा minus 1 समझ में आया? ठीक तो यह alkaline hydrolysis का note करेंगे, यह acid होता है ला यह boric acid है, boric acid H3BO3 this is what? इस इस बोरic acid है तो alkaline medium में torrent reaction कर लेगा, ठीक यह ला हो, चाहो तो side में रहें देना और जिनका हो जाएगा वो अगला करा के दिखाएंगे मेरे को ALCL3 का normal hydrolysis और उसका कौन सा alkaline hydrolysis अब तो समझ गया alkaline hydrolysis है ना? हो गया? चलो भई, आगे लिखेंगे कराली alkaline hydrolysis क्या बना बताओ? पहले वाले में अब ALOH whole 3 प्लस 3 moles of HCl aney अब ALOH whole 3 किते electron है? 6 electron पहली बाद दूसरी बाद यह जो ALOH whole 3 जो की बेरिलियम का डाइगोनल रिलेटिव है अब जो अभी तक कि अपन ने सीखा उसके इसाब से लगता alkaline hydrolysis में ALOH whole 4 minus बनेगा लेकिन यहाँ थोड़ा सा एक twist है twist यह है कि aluminium का atomic number होता है 13 इसकी configuration होती 3S2, 3P1, 3D0 इसके पास क्या होता है vacant d-orbital और vacant d-orbital होने के बज़े से it can expand its octate 8 से जादा electron रख सकता है और aluminium का जो capacity है वो 6 तक का होता है 6 मतलब 6 bond बनाने तक का capacity होता है तो यहाँ alkaline hydrolysis में जो product बनेगा वो बनेगा ALOH whole 6 minus 3 यह दियान रखना है बस अपने को ठीक है और यह होने के बाद जिनका हो जाएगा वो आखरी MGCl2 का hydrolysis कराएंगे normal hydrolysis as well as alkaline hydrolysis इंडिया को 307 over में 43 run चाहिए जीतने के लिए 307 over में 46 run चाहिए 43 run अभी तो मैं भी चले जाओ तो जिता के ही आओं 307 over समझ रहे हो उसा लोक छगाना चाहिए इन लोंको अच्छा पूरा 307 over balling करवाना चाहिए ऐसे टीचुक टीचुक बड़ा मज़ा है आओ बोले साले खेलने आओ हमारे अंग्रेजो रोहिच सर्मा मार रहा है यार जबर्दस्तिम नहीं मारना चाहिए पिफसताना चाहिए रोहिच सर्मा और सुबमन गिला है मेरे इस आप से तो नीचे से भेजना चाहिए था बैटिंग में जाओ रहे खेल क्या हो सब अपना अपना है अकसर पटेल चल रहा जा बोले अकसर तुई balling के बैटिंग कर ले सब नीचे से बैजना चाहिए वाशिंग्टन सुन्दार आया बोले मेरे साला चार बॉल फेकवाई यह मेरे बैटिंग तो दो बोलना चीए उनको लणना चीए वालना चीए मैं होता तो लण गया होता शाले बैटिंग दे हो गया पहले वाले में क्या बनेगा MgO H whole twice MgO H whole twice बनेगा ठीक है दूसरे वाले में alkaline यह H3O plus मैंने गलती से लिख जेना बही alkaline hydrolysis है यह बाला OH माइनस और H2 alkaline hydrolysis है क्या प्रोडक्ट बनेगा बोलो alkaline hydrolysis में अब मन में आता है कि MgO H whole twice है कितने इलेक्ट्रोन लगा रहे हैं इसके चार कितने बना सकता है चार और मतलब दो बॉर्ण और बना ले ये बनाना चाहिए क्या MGOH होल ट्वाइस के आगे बेसिक मीडियम में इसको भाई को बनाना चाहिए MGOH होल फोर माइनस टू बना ले मजा आ जाएगा लेकिन नो माई डियर फ्रेंड ऐसा नहीं होता ऐसा नहीं होता क्यों नहीं होता कोई बता सकता है क्या यह बेसिक होता है तो बेसिक है तो बेस के साथ आगे रियक्शन आप उपर वाले देख लो यह तो असी नहीं यह तो अमफोटरिक है aluminium amphoteric था, beryllium amphoteric था, boron acidic था magnesium कैसा है, basic है, तो base और base में आगे reaction होगा, क्या, नहीं होगा तो यह बात ध्यान रखने, ठीक है जी, तो यह हो गया अपना important चीजें हो गई सारी उसकी important मतला भी थोड़ा थोड़ा चीज बचा है तो एक आओ, एक आखरी important चीज पढ़ लेते हैं, heading डालेंगे भी या, borax borax, और फिर अगली class में से अपन लोग proper group wise पढ़ना शुरू करेंगे 13th group में, size, size, ionization, energy, phalana, dhema का, उस सब अगली class में पढ़ाऊंगा ठीक है, अपना दो class को और बच्चा है यह chapter, तो एक अपनी Saturday को बच्ची है और एक class अपन Saturday night के लेंगे, तो कोशिश करेंगे अपन Saturday night के ही हो जाए लेकिन Saturday night के problem बस यह है, कि वो जो दूसरे बैच वाले हैं, जो रात में साथ में पढ़ते हैं तो थोड़े एक lecture पीछे चल रहे हैं, तो मैं उनको कल मनाऊंगा कि Saturday को तुम्हारे साथ ही पढ़ने हो, तो बराबर हो जाएंगे तो फिर उनको Saturday right में अपन पढ़ा लेंगे, और अगर वो ऐसा नहीं होता है, तो फिर Sunday की morning के यह वाला खतम, मैं Saturday night के केवल उन लोगों को पढ़ा के तुम्हारे बराबर ले आऊँगा, और फिर Sunday के morning में इसको पढ़ा के Sunday morning यह खतम कर देंगे अपन, ठीक है, पुरा का syllabus, ठीक, चला, बोरेक्स आजाओ, बोरेक्स का general formula है, na2b407.10h2, यह इसका formula है, na2b407.10h2, इसको बोलते हैं, टिंकल नाम है इसका, टिंकल या इसी को सुहागा भी बोलते हैं, टिंकल और सुहागा, टिंकल और सुहागा, टिंकल और सुहागा, इसका नाम है, नाम है तो याद रखना पड़ेगा, इसका structure पूछता है, पेपर में बहेंकर important है, तो structure of बोरेक्स, structure of बोरेक्स, बहुत ज़्यादा important है बोरेक्स का structure, इसका structure याद जो होता है, होता है, अभी जैसे मैं मोटा हूँ, तो मोटा हूँ, क्यों मोटा हूँ में सवाल जवाब नहीं हो सकता ना, तो बोरेक्स का जो structure है, वो structure है, क्यों ऐसा है, मैं जवाब नहीं होता हूँ, याद कैसे रखना है, ये मैं बता सकता हूँ, तो एक bank है, नाम सुना होगा, bank of baroda, short में बोलते है, बी-ो-बी, मैं रखाता भी एक ठोआ, बी-ो-बी, हैंने, तो ऐसे याद रखना है अपको, क बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो-बी-ो इसका प्रमान है लेकिन आप देखोगे जैसे ये वाला है यहाँ इस बोरॉन के कितने हाथ नजर आ रहे जी चार ये वाला यहाँ इस बोरॉन के कितने हाथ नजर आ रहे चार तो ऐसे केसे में बोरॉन के कितने कितने हाथ नजर आ रहे चार चार जो की जादा है जादा है तो ऐसे case में यहाँ पर minus चार्द लगा देंगे, यह minus और यह minus, तो इस पूरे पर कितना चार्द आ गया, minus 2, यह वाले बोरॉन पर तो क्या है, 3-3 हाथी, minus आ गया पूरे पर, तो इस पूरे क्या आ गया, अपने को plus लगाना पड़ेगा, तो अपने यहाँ लगा दिया 2NA+, समझ आगे 2NA, पीछे 8H2, खतम किस्सा, पेपर में क्या पूसता है, अरे बहुर में कुछ पूसता है, क्या पूसता है, बिलुकुल, इसका hybridization पूसता है, तो इसमें कितने sigma bond दिखे रहे हैं, 3, यहाँ भी कितने sigma bond दिखे रहे हैं, 3, क्या hybridization होगा, SP2, SP2, क्या geometry होगा, trigonal planar, तो इसके पास 2 SP2 hybridized trigonal planar unit है, इसके अलावा, यह वाले में कितना sigma bond नजर आ रहा है, 4, टेट्राहेड्रॉन जासा नहीं दिखे रहे हैं, उपर वाला दिखे रहे होगा, तो यह कैसा hybridized होगा, और कैसा होगा, टेट्राहेड्रल, तो इसके पास 2 टेट्राहेड्रल unit है, और 2 trigonal planar unit है, यह पूस्ता है बात पेपर में, ठीक, structure note करो, बात लिखाऊँगा, और घर चलेंगे, मैच देखना है, माही मार रहा है, माही तो है नहीं, 11 run बना ली इंडिया, और लंच हो गया, यह क्या है लंच ब्रेक, इतने समय लंच होता है, डिनर ब्रेक करना चाहिए, हो गया, लिखेंगे बाईया, ब्रेक्स है, टो, SP2 hybridized tetrahedral units, ब्रेक्स है, टो, SP2 hybridized, SP2 hybridized trigonal planar unit, sorry, SP2 hybridized trigonal planar unit, and two sp3 hybridized and two sp3 hybridized tetrahedral units ठीक है इसका actual formula क्या है ये भी पूस्ता अच्छा इसमें न bov bond की संख्या कितनी है पूस्ता है तो bov bond कितने एक दो तीन चार पाच तो यहां लिखले न बी-ो-बी लिंकेज नीचे लिखलो कितने बी-ो-बी लिंकेज पाच अगला पूस्ता बी-ो-एच लिंकेज बी-ो एच लिंकेज तो देखो बी ओएच बी ओएच बी ओएच बी ओएच लिक्वी लिंकेज कितने है चार अगला पूस्ता बी ओ लिंकेज केवल बी और ओ तो आओ देखो इदर एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ आट नो डस ग्यारा बारा तेरा चोदा समझें फिर देखिना हो भी ओ लिंकेज है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो डस ग्यारा बारा तेरा चोदा चोदा भी ओ लिंकेज है चोदा भी ओ लिंकेज है ठीक अगला पूस्ता इसका एक्च्वल फॉर्मूला यह तो कंडेंज्ड फॉर्मूला हो गया इसका ए A2, boron कितने, 1, 2, 3, 4, B4, केवाल oxygen कितने, 1, 2, 3, 4, 5, O5, OH कितने, 4, और dot 8H2O, यह इसका actual formula है, समझ में आया रही है, वो उसका condensed formula था, डन, तो इत्ती चीजे बोरेक्स की important है, बोरेक्स की कुछ और property, कुछ reactions भी है, जो अब अपन next class में देखेंगे, आज के लिए इतना ही, शनिवार के मिलेंगे, उसके पहले आज रात के, 10 बज़े hydrogen पढ़ने के लिए, आप सब का स्वा